नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। सार्वजनिक जीवन में किसी की छवि गढ़ना, किसी की छवि या उसके व्यक्तित्व के इर्द गिर्द एक परसेप्शन क्रिएट करना, एक नैरेटिव क्रिएट करना, ये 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 जो है एक विमर्श क्रिएट करना, ये इतना आसान काम नहीं होता है। आस, आसान ये तब होता है जब जो गढ़ने की कोशिश हो रही है और जो वास्तविकता है उसमें तालमेल हो, जिसको कहते हैं अगर चूल से चूल मिल जाए, अगर दोनों एक तरह से सिंक्रोनाइज हो जाए, तब जो है जो प्रोडक्ट निकल कर आता है वो पूरी तरह से सुघड़ और गढ़ा हुआ प्रोडक्ट निकलता है। तो ये ये जो लोग छवि गढ़ने का काम करते हैं, अब तो कंपनियां आ गई हैं, प्रोफेशनल लोग आ गए हैं, ये काम करते हैं, कैसे पेश करना है, कब करना है, किस पर बोलना है, क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना है, ये सब कुछ बताते हैं। लेकिन बुनियादी शर्त वही होती है कि उसमें कुछ तो सच्चाई होनी चाहिए। अगर सौ फीसदी ना हो तो कुछ तो हो। अब अगर उसमें दस फीसदी भी सच्चाई नहीं होगी तो उसको उसको कोई बना नहीं सकता है। इस देश में पिछले साढ़े आठ नौ साल में दो नैरेटिव एक साथ शुरू हुए, दो व्यक्तियों के इर्द गिर्द। एक प्रधानमंत्री narendramodi 2014 से शुरू हुआ और दूसरा कांग्रेस के उस समय अध्यक्ष जिन्होंने बाद में इस्तीफा दे दिया, rahulgandhi। और दोनों की इमेज क्या बनाने की कोशिश की गई। वैसे तो प्रधानमंत्री narendramodi के खिलाफ पहले से शुरू हो गया था, उनको जो है मौत का सौदागर के रूप में पेश करने की कोशिश हुई, आ, मुसलमानों का सबसे बड़े दुश्मन के रूप में पेश करने की कोशिश हुई। इस सब में कामयाबी मिली नहीं। लेकिन जो शुरुआत जिन दो नैरेटिव्स की बात करने जा रहा हूँ, या बल्कि कहें जिन दो जुमलों की बात कर रहा हूँ, पहला rahulgandhi के खिलाफ पप्पू, rahulgandhi की पप्पू की इमेज बीजेपी ने शुरू किया, बीजेपी ने गढ़ा, गढ़ने की कोशिश की। और दूसरा कांग्रेस पार्टी ने गढ़ने की कोशिश की प्रधानमंत्री के खिलाफ फेंकू, कि ये ये सब घोषणाएं करते रहते हैं और करते कुछ नहीं। अब आप देखिए इन दोनों जुमलों का, इन दोनों नैरेटिव्स का साथ-साथ चलना और कहाँ जाकर इनका अंतिम, इनका गंतव्य होता है, कहाँ इनका लक्ष्य कहाँ जाता है, ये ये इसकी यात्रा अगर आप देखें तो सार्वजनिक जीवन में जिस तरह से छवियां गढ़ी जाती हैं, वो क्यों कुछ छवियां स्थायी हो जाती हैं, क्यों कुछ छवियां बनी रहती हैं, कुछ नहीं बन पाती हैं, ये आपको समझने में आसानी हो जाएगी। तो प्रधानमंत्री narendramodi के बारे में फेंकू के साथ साथ एक और 2015 में, जब आपको याद होगा अमेरिका के राष्ट्रपति बराक ओबामा आए थे, तब प्रधानमंत्री ने एक सूट पहना था जिस पे उनका नाम लिखा हुआ था बहुत महीन। उसको मैग्नीफाइंग ग्लास लगा के कैमरा, कैमरे के बड़े लेंस लगा के देखा गया और उस पर लिखा था नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी, पूरी लाइन ऐसे ऐसे बनी हुई थी। उसको लेकर कहा गया कि ये 15 लाख का सूट है, जो कि गलत था, लेकिन ये उसके आधार पर बनाया गया सूट बूट की सरकार। मेरा मानना है कि ये सूट बूट की सरकार का जुमला जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार पर चिपक गया। उसी दौरान लैंड रिफॉर्म को लेकर सरकार बार-बार अध्यादेश जारी कर रही थी और माना गया कि ये उद्योगपतियों के लिए, बड़े उद्योग धंधों के लिए ज़मीन सस्ती उपलब्ध कराने के लिए किसानों की, उसके लिए किया जा रहा है। लेकिन अब आप फ़र्क देखिए, और भाजपा ने राहुल गांधी को पप्पू के रूप में पेश करने की कोशिश की। जब सूट बूट की सरकार का नैरेटिव बनाया गया, उसके बाद नरेंद्र मोदी ने तूफानी गति से गरीब नवाज के रूप में काम करना शुरू किया और देश में कुछ ही समय में, कुछ साल में एक लाभार्थियों का बड़ा वर्ग तैयार कर दिया, जो सरकार की योजनाओं से लाभान्वित हुए, जिनका जीवन सरकार की उन योजनाओं के कारण बदल गया, जिनके जीवन स्तर में फ़र्क आया, जीवन शैली बदल गई, वो चीज़ें उनको मिलने लगी जिसके बारे में वो कल्पना नहीं करते थे, जिसके बारे में उनको लगता था कि काश कभी उनके घर में भी ऐसा हो। बड़े लोगों के घरों में वो देखते थे, वो गैस का चूल्हा हो, शौचालय हो, अपना घर हो, घर में बिजली का कनेक्शन हो, हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड हो, ये ये बैंक का खाता हो, ये सब उनके लिए सपने जैसा था जिसको नरेंद्र मोदी ने साकार कर दिया। तो ये ये जो छवि बनाई गई सूट बूट की सरकार, उस वो पूरी तरह से इससे ध्वस्त हो गई। दूसरी, जो फेंकू की इमेज बनाने की कोशिश हुई, उसको मतदाता और जनता ने ध्वस्त कर दिया कि जो कहते हैं वो करते हैं, और जो करते हैं उससे ज़्यादा करने की हर समय इच्छा रहती है, और जो जो करते हैं वो ट्रांसपेरेंट तरीके से करते हैं, भ्रष्टाचार रहित तरीके से करते हैं, बिना भेदभाव के करते हैं, बिना धर्म जाति आधार पर कोई ये, ये इसने हमको वोट दिया, इसने हमको नहीं दिया, ये कंसिडरेशन सरकार की किसी योजना में साढ़े आठ नौ साल में कोई आरोप एक भी नहीं लगा पाया। तमाम एजेंसियों को लगाया गया, अंदर की बाहर की एजेंसियां, उन्होंने जांच की, पता करने की कोशिश की, सर्वे किया, स्टडी की कि कुछ तो निकले, कुछ नहीं निकल पाया। जो निकला, गड़बड़ी जहां भी निकली वहां राज्य सरकारों की निकली। तो सिस्टम को ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसपेरेंट बनाने और गरीब आदमी के अनुकूल बनाने का प्रयास किया और वो जो एक मिथ्या नैरेटिव बनाने की कोशिश हुई थी उसको ध्वस्त कर दिया।
अब राहुल गांधी को देखिए, पप्पू की इमेज, पप्पू की इमेज को लेकर उन्होंने कल मंगलवार को कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि भारतीय जनता पार्टी ने करोड़ों रुपए खर्च किए, सत्ता का दुरुपयोग किया मेरी ऐसी इमेज बनाने के लिए। तो इसका मतलब वो इमेज तो चिपक गई। बार-बार कांग्रेस पार्टी के लोग ये कहते हैं कि राहुल गांधी की पप्पू की इमेज भारतीय जनता पार्टी ने बनाई है। मैं इस बात से बिल्कुल इनकार नहीं करता कि भाजपा ने ऐसी कोशिश की होगी या की है, ज़रूर की है, ज़रूर की होगी। अपने विरोधी को कमतर दिखाने की कोशिश कौन नहीं करेगा, कौन नहीं करता है। लेकिन क्यों narendramodi के खिलाफ चलाया गया कांग्रेस का अभियान फुस हो गया और बीजेपी का अभियान सफल हो गया? आज भी rahulgandhi जब ये कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने करोड़ों रुपए खर्च किए और सत्ता का दुरुपयोग किया, तो उनसे पूछा जाना चाहिए कि जब यूपीए की सरकार थी, narendramodi को मौत का सौदागर बताने की और इस रूप में पेश करने की कोशिश हो रही थी, तब कितने पैसे खर्च किए गए थे, कितना सत्ता का दुरुपयोग हुआ था, ये किसी से छिपा नहीं है। लेकिन क्या ऐसा हो पाया? तो उनको, उनको अपने मन में अपने आप से ये सवाल पूछना चाहिए कि क्यों ऐसा नहीं हो पाया मोदी के साथ और क्यों मेरे साथ ऐसा हो गया। तो मंगलवार को जो उन्होंने जम्मू में बात कही, उससे एक बात समझ में आती है कि उनको अब भी ये समझ में नहीं आया कि उनकी इमेज ये क्यों बनी। और जो उनकी पार्टी के लोग कहते हैं कि इस भारत यात्रा का एक मकसद ये भी था कि उनको पप्पू की इमेज से छुटकारा दिलाना। लेख लिखे जा रहे हैं, रिपोर्ट आ रही है, कहा जा रहा है, अब कांग्रेस के लोग भी बोलने लगे हैं कि पप्पू की इमेज उनकी जो है वो बदल गई। इस भारत जोड़ो यात्रा की एक सफलता यह है कि rahulgandhi की पप्पू की इमेज बदल गई। अब ये सवाल है कि ये इमेज कैसे बदल जाएगी? जब तक rahulgandhi नहीं बदलेंगे, जब तक उनकी कार्यशैली नहीं बदलेगी, जब तक मुद्दों पर अपनी बात रखने का उनका ढंग नहीं बदलेगा, जब तक मुद्दों की उनकी समझ नहीं विकसित होगी, जब तक मुद्दों पर प्रतिक्रिया देने का उनका ढंग नहीं बदलेगा, उस, उसमें जब तक कोई सारगर्भित बात नहीं कही जाएगी, जब उसकी सीरियसनेस को वो समझ नहीं पाएंगे, तो ये छवि नहीं बदल सकती। भारत जोड़ो यात्रा के कारण ये निश्चित तौर पर सही बात है कि उनको लगातार मीडिया कवरेज मिल रहा है। और, और मैं, मैं मानता हूँ इस, इस यात्रा का अभी तक का जो उन, उनको लाभ मिला है वो ये कि ये जो छवि उनकी बनी हुई थी कि ये पार्ट टाइम पॉलिटिशियन है, वो छवि हटती हुई दिख रही है आज की तारीख तक। भविष्य में होगी इसकी गारंटी नहीं है। और दूसरा कि हर थोड़े दिन पर वो विदेश भाग जाते हैं, इस छवि को भी उन्होंने तोड़ा है लगातार, सितंबर से लगातार चल रहे हैं इस भारत जोड़ो यात्रा में, उसकी वजह से। लेकिन आप देखिए, पप्पू की छवि बदलने का मेरी नज़र में अगर बदल गई होती तो सबसे बड़ा असर जो होना चाहिए था वो विपक्षी दलों पर होना चाहिए था, उनके नेताओं पर होना चाहिए था कि rahulgandhi की इमेज बदल गई है, rahulgandhi की अब जनता में स्वीकार्यता बढ़ जाएगी, उनकी एक्सेप्टेबिलिटी जो बढ़ेगी तो उसका वो परिलक्षित होगी वोट में, वोट बढ़ेगा कांग्रेस का। ऐसा विपक्षी दलों के नेताओं को नहीं लगता। आज 25 तारीख है, उनकी यात्रा के सिर्फ 5 दिन बचे हैं, 30 तारीख को उसका समापन है। अभी तक किसी बड़े क्षेत्रीय दल का नेता उनकी यात्रा में शामिल नहीं हुआ है, एम के स्टालिन और फारूक अब्दुल्ला के अलावा। महाराष्ट्र से आए भी तो संजय राउत आए, उस, उससे पहले उद्धव ठाकरे ने बेटे को भेजा था और शरद पवार ने बेटी को भेजा था, लेकिन वो दोनों नेता नहीं आए। अभी तक जो नीतीश कुमार बार-बार कहते हैं कि मेरी कोई इच्छा नहीं है, अपने लिए कुछ करना नहीं है, मुझे जो है विपक्षी एकता बनानी है और बीजेपी को हराना है, वो नीतीश कुमार भी नहीं आए। यूपीए का जो हिस्सा है आरजेडी के तेजस्वी यादव, वो भी नहीं आए। इस तरह से आप एक-एक स्टेट करके नाम लेते जाइए, उस स्टेट का जहाँ भी, चाहे वो आंध्र प्रदेश में गए हों, चाहे वो महाराष्ट्र में गए हों, चाहे कर्नाटक में गए हों, जिस भी राज्य का नाम लीजिए, वहाँ के जो दूसरे गैर भाजपा दल हैं उनके नेता उनकी यात्रा में शामिल नहीं हुए। हो सकता है 30 जनवरी को कई नेता आए, लेकिन उससे कुछ बदलने वाला नहीं है। वो दृश्य जो दिखेगा वो हम देख चुके हैं 2018 में कर्नाटक विधानसभा के चुनाव के बाद। वो दृश्य हम देख चुके हैं 2019 में लोकसभा चुनाव से पहले जनवरी में कोलकाता के ब्रिगेड परेड मैदान पर। और ये दृश्य अगर कल श्रीनगर में भी दिखाई दे तो कोई आश्चर्य नहीं, लेकिन वही है कि ये बारात की तरह है। लोग आते हैं बारात में, खाना पीना खाया और अपने घर लौट गए, फिर अपने अपने काम में जुट गए। उस तरह का ये समागम है। अगर होगा तो मुझे मालूम नहीं कितने नेता आएँगे, सबको न्योता भेजा गया है, ज़्यादातर को जिनके आने की संभावना है उन सभी को। और आप देखिए, rahulgandhi देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी के नेता हैं, सबसे देश की सबसे पुरानी पार्टी के नेता हैं, उस पार्टी के सबसे बड़े नेता हैं। के चंद्रशेखर राव की हैसियत उनसे ज़्यादा दिखाई देती है। उनकी रैली में अभी हाल ही में जब ये पदयात्रा चल रही है तब कौन गया? अखिलेश यादव गए, उसमें, उसमें अरविंद केजरीवाल गए, उसमें भगवंत सिंह मान गए, उसमें चार-चार मुख्यमंत्री आए।
rahulgandhi की पूरी पदयात्रा में एम के स्टालिन को छोड़कर, चूँकि वो एनडीए का हिस्सा है, उन्हीं के राज्य से यात्रा शुरू हो रही थी, तो औपचारिकता के नाते उनका जाना बनता था। उसके अलावा किसी राज्य का कोई मुख्यमंत्री, जो कांग्रेस के मुख्यमंत्री हैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, गैर कांग्रेसी दलों के राज्यों का कोई मुख्यमंत्री यात्रा में शामिल नहीं हुआ। तो पप्पू की छवि जिस दिन बदलेगी rahulgandhi की, उस दिन बाकी दल जो, जो गैर भाजपा दल हैं वो rahulgandhi की राजनीति को गंभीरता से लेना शुरू कर देंगे। जब गंभीरता से लेना शुरू करेंगे तो rahulgandhi का राजनीतिक कद बढ़ेगा। तो इस यात्रा से उम्मीद, मतलब जो, जो उसका लक्ष्य होना चाहिए था, वो rahulgandhi का पॉलिटिकल कैपिटल बढ़ाना, यानी rahulgandhi की राजनीतिक पूंजी में इजाफा करना, वृद्धि करना, वो होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये पप्पू की छवि जिसके बारे में rahulgandhi और उनकी पार्टी के नेताओं को लग रहा है कि बदल गई है, वो बदली नहीं है, वो कुछ समय के लिए एक तरह से कहिए स्थगित हो गई है इस यात्रा के कारण। वो लौटकर फिर आएगी, क्योंकि rahulgandhi जब तक नहीं बदलेंगे ये छवि भी नहीं बदलेगी। और ये छवि इसलिए बनी है कि rahulgandhi अपने बातों से, अपने बयानों से, अपनी कार्यशैली से, सार्वजनिक जीवन में अपने व्यवहार से उन्होंने इसको पुष्ट किया है। लोगों को लगा है कि ये वास्तविकता है, इसलिए बनी है। तो उन्होंने जो बात कही कि सच्चाई की आदत होती है कि वो रास्ता बनाकर निकल आती है, तो सच्चाई इसी रूप में निकलती है। ये दोनों नैरेटिव पैरेलल चल रहे थे, एक कहाँ पहुँचा है, दूसरा कहाँ है, ये आप तय कीजिए। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।